तो भाई लोग Tiger Shroff की film Ganapath a hero is born इसका टीजर फाइनली आ चुका है। और इसे देखने के बाद मैं यही कहना चाहूंगा कि हाँ, ये टीजर इंप्रेसिव तो है, पर इसी के साथ साथ इसमें कुछ कमियां भी हैं। पर अच्छी बात यह है कि इसमें पॉजिटिव चीजें ज्यादा है और नेगेटिव चीजें कम। सो कहने का मतलब ये है कि इस टीजर को लेकर मेरी फीलिंग्स थोड़ी सी मिक्स्ड है, यानी कि एक हद तक मुझे ये टीजर काफी पसंद आया है, पर वहीं दूसरी ओर कुछ चीजों की वजह से थोड़ा सा डर भी है कि ये चीजें काम बिगाड़ ना दें। सो एक एक करके उन सभी चीजों पर बात करेंगे, पर सबसे पहले इस टीजर का एक ओवरऑल ऑब्जर्वेशन ले लेते हैं कि आखिर ये टीजर अपनी स्टोरी के बारे में हमें बताता क्या है। जो कि भाई ये तो हम सबको पहले से पता था कि ये फिल्म dystopian फ्यूचर पर बेस्ड रहने वाली है और इसका ओपनिंग शॉट ही हमारी इस बात को पूरी तरह से क्लियर कर देता है कि ये फिल्म फ्यूचर पर बेस्ड है और इसकी स्टोरी टेक प्लेस करेगी ईयर 2070 एडी में, यानी कि आज से लगभग 50 साल बाद, जहां पे सोसाइटी दो भाग में बट चुकी होगी। एक तरफ होगी रिच हाईफाई सोसाइटी जिसमें होंगे बड़े बड़े हाईटेक बिल्डिंग्स रिच और हाईफाई लोगों के लिए, और वहीं दूसरी तरफ एक डिस्ट्रॉयड सिटी जहां होंगे बेबस और गरीब लोग जिनके पास खाने पीने तक की कमी होगी, और उन सभी लोगों का एक रूलर होगा जो कि उन पर क्रूर तरीके से शासन करता हुआ नजर आएगा, और वो रिच एंड हाईफाई सोसाइटी से बिलोंग करता होगा जिसके पास अच्छी खासी टेक्नोलॉजी होगी। और उन बेबस लोगों के एक मसीहा के रूप में जन्म होगा एक हीरो का, जो कि होगा Tiger Shroff का कैरेक्टर यानी कि Ganapath. और Amitabh bachchan का कैरेक्टर यहाँ पे किसी अखाड़े के गुरु के रूप में हमें नजर आने वाला है, जो अपने योद्धा यानी कि Ganapath को ट्रेन करेगा। और Kriti Sanon का कैरेक्टर भी इसमें काफी इंप्रेसिव दिखाई पड़ रहा है, और ये चीज इस मूवी के लिए काफी अच्छी बात है कि इसमें इन्होंने हीरोइन को सिर्फ ग्लैमर दिखाने के लिए नहीं रखा है, और I think इसमें कृति का भी काफी इंपॉर्टेंट रोल होने वाला है। और यहाँ Ganapath के कुछ फाइट सीन्स को देखकर ऐसा लग रहा है कि ये dystopian स्टोरी लाइन को फॉलो करने के साथ साथ एक स्पोर्ट्स एंगल को भी साथ लेकर चलेगी, जिसमें Tiger Shroff का कैरेक्टर Amitabh bachchan के कैरेक्टर से ट्रेनिंग लेकर एक स्ट्रीट फाइटर से होते हुए इंटरनेशनल फाइटर बनने तक का सफर तय करेगा। और इसके पीछे का मकसद ये होगा कि वो उस रूलर तक पहुंच सके जो इन सभी चीजों को कंट्रोल कर रहा है। तो अब बात कर लेते हैं इसके कुछ पॉजिटिव एंड नेगेटिव पॉइंट्स की। तो देखो, सबसे पहले एक आध कुछ नेगेटिव पॉइंट्स जो है उनको निपटा लेते हैं, क्योंकि नेगेटिव पॉइंट्स यहाँ कम है। तो यहाँ सबसे पहली नेगेटिव चीज जो मुझे नजर आई है वो है Tiger Shroff का कैरेक्टर, क्योंकि भाई यहाँ ये तो नजर आ रहा है कि मूवी का कॉन्सेप्ट बॉलीवुड के लिए नया है और ये मूवी स्पोर्ट्स एंटरटेनमेंट होने के बावजूद भी साईफाई वाली थीम भी रखती है। पर अगर Tiger Shroff के कैरेक्टर की बात की जाए तो इसमें मुझे कुछ नयापन या कहूँ तो कुछ अलग सा फील नहीं आ रहा। और ऐसा भी हो सकता है कि इस टीजर में उन्होंने उतना कुछ नहीं दिखाया हो, शायद ट्रेलर में हमें वो देखने को मिल जाए, बट जितना भी दिखाया गया उतने में तो इस कैरेक्टर में कुछ भी नयापन नजर नहीं आ रहा है। और ऊपर से इस टीजर में टाइगर के बोले हुए डायलॉग की बात ना ही करे तो बेहतर है। अब देखो, दूसरी नेगेटिव बात पे है तो वो है इसका वीएफएक्स एंड सीजीआई। पर इसे मैं पूरी तरह से नेगेटिव नहीं कहूंगा, क्योंकि कुछ जगह पे इसके सीजीआई एंड विजुअल्स काफी अच्छे हैं, पर वहीं दूसरी ओर कहीं कहीं पे थोड़ी सी डिटेलिंग की कमी नजर आ जाती है। और अगर मूवी साइंस फिक्शन वाले जॉनर में बन रही है तो वीएफएक्स एंड सीजीआई तो मैटर करता ही है। So overall VFX and CGI उतने भी बुरे नहीं है, पर जहां पे डिटेलिंग की कमी नजर आ रही है हो सकता है कि मूवी रिलीज होने तक इसमें कुछ इंप्रूवमेंट किए जाएं। और बाकी अपन ट्रेलर आने देते हैं, उसके बाद देखेंगे। पर स्टिल इसका वीएफएक्स और सीजीआई आदि पुरुष से तो कहीं गुना बेहतर है। अब बात कर लेते हैं कुछ पॉजिटिव चीजों की। तो सबसे पहली पॉजिटिव चीज तो इसकी वर्ल्ड बिल्डिंग है, जो कि भाई जो चीज ये दिखाना चाहते हैं dystopian फ्यूचर को लेकर, वो चीज ये टीजर बखूबी दिखा पाती है। जहां पे दो डिफरेंट सोसाइटीज है, जहां एक तरफ हाईटेक सोसाइटी है और दूसरी तरफ डिस्ट्रॉयड सोसाइटी जिसके ऊपर हुकूमत किया जा रहा है। तो इस टीजर की ये सारी चीजें इस जॉनर को पूरी तरह सेटिस्फाइड करती है। उसके बाद अगली पॉजिटिव चीज है इसके सेट डिजाइन, जो कि काफी कमाल की है। और जहां इसके वीएफएक्स में थोड़ी कमी नजर आती है, वहीं इसमें काफी अच्छे शॉट्स भी हैं, जिसमें से एक ये वाला शॉट है जो काफी बेहतरीन दिखाई पड़ रहा है। और इसके अलावा एक ये शॉट जिसमें ये लेडी कैरेक्टर यहाँ ऊपर से इस सोसाइटी को देख रही है एंड मे बी यही इस मूवी की मेन थैनोस होने वाली है। सो ये देखना काफी इंटरेस्टिंग होगा अगर एक फीमेल एक्ट्रेस यहाँ पे मेन विलन का किरदार निभाती है। इसके बाद अगली पॉजिटिव पॉइंट की बात करें तो वो होगा Amitabh Bachchan का कैरेक्टर। और Amitabh Bachchan का कैरेक्टर इस मूवी के लिए काफी बड़ा प्लस पॉइंट होने वाला है, क्योंकि उनके एक्टिंग की क्या ही बात की जाए। और प्रेजेंट के टाइम पे जिस तरह के उनके कैरेक्टर सिलेक्शन है वो हर एक मूवी में काफी इंपॉर्टेंट होता है, चाहे वो ब्रह्मास्त्र में गुरु का कैरेक्टर हो या कल्कि में अश्वत्थामा का। और इस मूवी में भी उनका कैरेक्टर एक गुरु का ही होगा। और इन सब के अलावा इस मूवी का सबसे बड़ा प्लस पॉइंट होने वाला है इसकी स्पिरिचुअलिटी। तो इन शॉट्स को देखकर ऐसा लगता है कि उस वक्त भी यहाँ पे भगवान में आस्था रहने वाली है। और Tiger Shroff के कैरेक्टर के नाम से ही ऐसा लग रहा है कि इसमें कुछ तो हमारे कल्चर से भी कनेक्शन रहने वाला है। और सबसे पहले तो टीजर का ओपनिंग शॉट जहां पे Tiger Shroff का कैरेक्टर मेडिटेशन करता हुआ नजर आता है, यही चीज हमें काफी पॉजिटिव वाइब दे देती है। और उसके बाद इसके आखिरी शॉट में जहां पे आसमान में बादलों के थ्रू गणेश भगवान की छवि बनते हुए दिखाया जाता है, वो शॉट भी काफी खूबसूरत था। सो कुल मिलाकर मैं इस टीजर को देखने के बाद इसके अंदर कुछ नेगेटिव बातें होने के बावजूद भी अभी तक तो ओवरऑल पॉजिटिव ही महसूस कर रहा हूं, जब तक इसका ट्रेलर नहीं आ जाता। और ट्रेलर आने के बाद हम लोग इस पर और अच्छे से बात करेंगे। तब तक आपके जो भी ओपिनियन है आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ। और इसके अलावा मैंने टाइगर थ्री और एनिमल के टीजर के ऊपर भी बात किया है, सो उसके लिए आप लोग लेफ्ट वाले वीडियो को चेकआउट कर लेना। बाकी हम लोग फिर से मिलेंगे नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।